Good morning India. दोस्तों नमस्कार। दोस्तों अगर आप चाहते हैं और भी इंटरेस्टिंग कहानियाँ सुनना तो आप इस कहानी को सुनने के साथ साथ हमारे व्हाट्सएप में प्रीमियम मेंबरशिप ले सकते हैं, जहाँ पर हर रोज़ एक कहानी सौ रुपये में तीस दिनों तक और दो कहानी डेढ़ सौ रुपये में तीस दिनों तक आपको व्हाट्सएप पे ही मिलेगी। चलिए दोस्तों अब इस कहानी को शुरू करते हैं। और इस कहानी को सुनते वक्त एक और बात, इस कहानी को सुनते वक्त आप ईयरफोन या फिर हेडफोन का उपयोग कर सकते हैं। इससे इस कहानी की ऑडियो क्वालिटी आपको पसंद आएगी जब आपके कानों तक पहुंचेगी। चलिए अब इस कहानी को शुरू करते हैं। दोस्तों ये कहानी कोई मनगढ़ंत नहीं बल्कि एक सच्ची दास्तां है जो मैं आप लोगों से बताना चाहती हूँ। ये बात आज से करीब एक साल पहले की है। ज्योति भाभी अपने पति के साथ हमारे घर के पड़ोस में किराए में रहती थी। वो बहुत अच्छी थी देखने में, मैं हमेशा उन्हें देखा करता। उम्र भी कोई चौबीस पच्चीस होगी। मैं जब भी उनको देखता था तो उनकी आंखों में देखता ही रहता, मानो उनकी आंखों में खो सा जाऊं। मैं उसे प्यार करने लगा था। मैंने कभी भी उनसे ये सब बातें कहने के जिक्र नहीं की थी, लेकिन बस हमेशा उन्हें देखता था। अब धीरे धीरे भाभी भी मुझे देखने लगी और उनका नज़रिया भी बदल गया। वो भी मुझे देखती। उनका पति नौकरी करता जो सुबह आठ बजे जाते और शाम के आठ बजे आते। दिन में भाभी अपना दिनचर्या का सारा काम निपटा कर हमारे घर आ जाती। कभी कभार भाभी किसी भी समय हमारे घर आ जाती। मैं उन्हें हमेशा अपने घर पे देखता तो बहुत खुश होता। तो वैसे ही एक बार की बात है, एक दिन सुबह नौ बजे वो आई और मेरे पास आकर बोली, राजू थोड़ी देर इसको बैठा दो ना, मतलब वो एक बेबी को लेके आई थी, ये बहुत शरारत कर रही है, मुझे थोड़ा काम पे जाना है। उन मैंने कहा ठीक है। मैं बेड पर ही बैठा हुआ लैपटॉप से अपने ऑफिस का काम कर रहा था और उनकी जो बेबी थी वो मैंने उन्हें अपने बगल में बैठाया हुआ था। उस दिन हमारी कॉलोनी के पास ही संडे बाजार लगा था और घर वाले सभी वहीं पर खरीदारी करने गए थे। ज्योति भाभी को भी गए हुए काफ़ी वक्त हो गए, शायद वो अब तक फ्रेश हो चुकी थी, मगर अभी तक लौट कर नहीं आई। फिर मैंने उनकी बेबी के साथ खेलने लगी लगा। वो बहुत क्यूट सी थी, मुझे बहुत अच्छा था। फिर थोड़ी देर बाद ज्योति भाभी आई और उसने कहा कि thank you. तो मैंने कहा कोई नहीं।
इसके बाद हम दोनों थोड़ी बहुत बातचीत की और भाभी वहाँ से चली गई। उस दिन ये पहला बार था जब ज्योति भाभी मुझसे इतना बातचीत की। वो कभी भी मुझसे इतना बातचीत नहीं करती, लेकिन आज बातचीत करने का तरीका मुझे बहुत ही अच्छा लगा। इतना तो समझ में मुझे भी आ गया था कि उनके दिल में मेरे लिए ज़रूर कुछ ना कुछ है। खैर, धीरे धीरे समय बदलने लगा। एक बार की बात है, ज्योति भाभी मेरे घर में आई और मुझसे कहा, राजू मुझे तुमसे कुछ काम था। मैंने कहा हाँ भाभी बोलिए। तो उन्होंने कहा तुम थोड़ी देर मेरे घर चलोगे? मैंने कहा कुछ ज़्यादा ज़रूरी काम है क्या? तो उन्होंने कहा हम मेरे घर की लाइट ख़राब हो गई है। तो मैंने कहा ठीक है कोई दिक्कत नहीं, मैं अभी आता हूँ। इतना कहने पर वो कहेगी कि ठीक है। दोस्तों, उस वक्त मैं अपने ऑफिस का कुछ काम घर के मोबाइल पर कर रहा था। अक्सर मैं आजकल ऑफिस के काम घर के मोबाइल से ही किया करता। मैं उनके घर गया, उनके घर पे लाइट्स नहीं थी, इस वजह से थोड़ी दिक्कत हो रही थी। फिर उन्होंने मुझे मदद किया और उसके बाद मैंने भी उनके घर की लाइट्स, जो कि एक फ्यूज हो गया था, उस फ्यूज को ठीक कर दिया। इस पर उन्होंने मुझे कहा thank you और कहा कि चाय पी कर जाओ। मैंने कहा कि नहीं नहीं चाय नहीं, मैं अभी बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ, मुझे काम भी है। तो उन्होंने कहा इतना भी क्या काम है, चाय पी के जाओ। मैंने कहा अच्छा आप इतना ज़्यादा जिद कर रहे हैं तो ठीक है। उसके बाद मैं उनके घर में बैठा तो वो चाय बना कर लेके आई। <laughs> मैंने कहा भाभी चाय में चीनी नहीं दीजिएगा। उन्होंने कहा क्यों, तुम्हें शुगर है? तो उसने कहा शुगर तो नहीं। मैंने कहा लेकिन आप इतने मीठे हैं कि मतलब अब शुगर की क्या ही ज़रूरत है, आपकी बातें इतनी मीठी है कि उसी से चाय मीठी हो जाएगी। उनके बातों पर मैंने ये कहने पर वो अचानक से हंसने लगी और फिर थोड़ी देर बाद मैंने कहा कि चलिए कोई नहीं, आपको बुरा लगा तो सॉरी, मैंने तो बस आपके मन बहलाने के लिए कह दिया। उन्होंने कहा नहीं नहीं मुझे बुरा नहीं लगा, बल्कि बहुत अच्छा लगा कि कोई तो मेरे साथ मजाक किया। मैंने कहा क्यों? तो उन्होंने कहा कि अब क्या ही बताऊं यार, मेरे पति, काम तो सबके लाइफ में ज़रूरी है, है ना, लेकिन वो हमेशा इतने ही ज़्यादा बिजी रहते हैं कि मुझसे बात तक नहीं करते, कभी मेरे साथ घूमने तक नहीं जाते। उनकी बातों पर मैं समझ चुका था कि कहीं ना कहीं ये भी मुझसे फ्लर्ट करना चाह रही थी और मेरे फ्लर्ट करने पर उन्हें कुछ बुरा भी नहीं लग रहा था। खैर मैं उनसे थोड़ा और ज़्यादा बातचीत शुरू किया। तभी मेरे घर से बुलावा आ गया, क्या ऑफिस से कॉल आया है। हाय रे मेरा दिल उस वक्त तो मानो टूट ही गया। सामने वो भाभी मुझे चांस दे रही थी, मेरे साथ फ्लर्ट कर रही थी और ऑफिस के बॉस का भी अभी कॉल आना था।
खैर जो हुआ अच्छे के लिए हुआ, क्योंकि आज अगर ज़्यादा बात हो जाती तो शायद दूसरे बार बात करने की मौका नहीं मिलता। मैंने कहा ठीक है मैं आता हूँ। तो उन्होंने कहा हाँ। मैंने कहा कि अब लाइट्स की कोई दिक्कत नहीं होगी। तो उन्होंने कहा अच्छा सुनो ना, एक काम करो ना, अपना नंबर दे के जाओ, अगर लाइट की कुछ दिक्कत हो जाए तो मैं तुम्हें कॉल कर लूँगी। मैंने कहा ठीक है। दोस्तों मैं तो चाहता ही था कि किसी तरह से मुझे उनका नंबर मिल जाए, लेकिन जब खुद ही वो नंबर मांग रही थी तो अब क्या ही कहने, मेरे दिल के अरमान में मानो लड्डू फूट रहे थे कि इतना अच्छा भगवान जी, मतलब कैसे हो सकता है मेरे साथ। वो है ना, भगवान जी पिज़्ज़ा खाओगे मैं पार्टी देता हूँ, ऐसे वाली फीलिंग आ रही थी कि सामने से वो नंबर मांग रही थी वो खूबसूरत अप्सरा। मैंने अपने अपना नंबर दिया nine four five six six six. उसने कहा अच्छा thank you. मैंने कहा कभी भी ज़रूरत हो कॉल कर सकते हैं, सिर्फ लाइट ही नहीं घर की कोई ज़रूरत हो तो मैं मदद कर दूंगा। उसने कहा हाँ यार ज़रूरत तो है दोस्त की। <laughs> मैंने कहा अच्छा। फिर दोबारा से तभी मेरे बॉस का कॉल आया तो मैं वहाँ से चला गया। मुझे उस वक्त बहुत बुरा लग रहा था दोस्तों। अब लगे भी क्यों ना, आप ही बताओ। मैं तो चाहता था उनसे बात करने का, लेकिन फिर से कॉल, मैं वहाँ से उठकर चला गया। और वहाँ से उठकर जाने के बाद बस मेरे पास उनका नंबर था। दो दिन तक उनका जब कॉल नहीं आया तो मैंने कहा वो ऐसे कॉल नहीं करेंगी, लेकिन चौथा दिन उनका कॉल आया। उन्होंने बताया कि उनके घर लाइट फिर से ख़राब हो गई है और इस बार उनके पति कुछ काम से बाहर गए हुए हैं, तो उन्हें बहुत दिक्कत हो रही है। तो मैंने कहा ठीक है मैं ज़रूर आऊँगा। उसने कहा कि तुम एक काम कर सकते हो, अभी आ सकते हो? मैंने कहा अभी तो रात के दस बज रहे हैं। उसने कहा हाँ पूरी रात कैसे ही मैं बिना लाइट का रहूँगा। तो उसने कहा कि ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। मैंने कहा ठीक है मैं आती हूँ। दोस्तों फिर क्या हुआ आगे उनके घर, ये आपको इस वीडियो के सेकंड पार्ट में बताऊंगी, क्योंकि ये वीडियो ना यहाँ पे ख़त्म हो जाती है, बहुत लंबी हो गई है। तो इस वीडियो से लेती हूँ अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो आप लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Children bye bye, take care.